नवाजकार आदाब आप सभी का स्वागत है C.I.B. इंडे नूस पर आए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला नाव डूब गई अब तक 4 शव निकाले जा चुके हैं जबकि 46 लोग अभी भी लापता बताय जा रहे हैं रक्षा बंधन के दिन यूपी के बांदा में एक बड़ा हाथसा हो गया एक नाव में सवार 50 लोग यमुना नदी पार कर रहे थे तभी नाव भवर में फस कर डूब गई ऐसे में नाव सवार लोग यमुना नदी में जा गिरे मामले में अब तक 46 लोग लापता हैं बता दे गुता प्रदेश के बांदा में गुरुवार को बड़ा हाथसा हो गया मरका थानो च्वित्र के एक नाव पर सवार 50 लोग यमुना नदी पार कर रहे थे तभी नाव अचानक तेज बहाओ के चलते भवर में फस गई घटा के सुचना पर पुलिस अस्थानी गोता खोरों की टीम के साथ मौकी पर पहुची उदर हतनी कुंड बैराज से छोड़ा गया पानी का बहाओ अत्यदिक होने से गोता खोरों की टीम को लोगों को बचाने में परिशानी का सामना करना पड़ रहा है वहीं खबर आ रही है कि चार लोगों के शवब तक निकाले जा चुके हैं 46 लोग अभी भी लापता है खास बात यह कि नाव में सवार कुछ लोग रक्षा बंदन पर उपर अपने परिवार से मिलने भी जा रहे थे रक्षा बंदन पर उपर हुए हाथ से कचलते छेतर में अफरा तफरी का माहल बन चुका है उदर आला अधिकारी भी मामले पर पूरी नजर बनाए हुए हैं आपको बता दे कि तीन महीने पहले बनारस में भी एक ऐसा ही मामला सामने आया था गंगा नदी में एक नाव डूब गए थी इस दोरान नाव में सबाद छे लोग डूब गए थे जिसमें तीन की मौत हो गए थी जानकारी के मताबिक मांसून की बारिश चलते हर्याड़ा की यमुना नगर में हतनी कुंड बैराज में पानी का अस्तर बढ़ गया ऐसे में बैराज से सुबह करीब छे से साथ बजे सत्तर हजार क्योसिक से उपर पानी छोड़ा गया जिसके चलते यूपी की तरफ आने वाली यमुना नदी में पानी का तेज बहाओ होने लगा जिसकी चपेट में बांदा में नाव सबार लोग आ गए जितने थे वो बोले हमारी नाव है हम भी डूब जाएंगे तुम किनारे में लेओ मैं ये भी बोला कि जितना कि नाव का खर्च होगा मैं दूँगा आदमी मैं बचाओंगा तुमको उट में कितने लोग रहे हैं कितने लोग लगभग जो है डूबे है चालीस आजमी की लगभग रहा होई सब अच्छे अच्छे सबी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सबी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें